दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत ही अच्छा नुस्खा, जिसके इस्तेमाल से आप अपने चेहरे की झुर्रियाँ, गर्दन की और हाथों की झुर्रियों को बहुत आसानी से ख़त्म कर सकते हैं। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव तेल है और जिसकी वजह से, जिसके इस्तेमाल करने से आप इस तरह की समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, देखा जाता था पहले कि झुर्रियाँ बुढ़ापे की या ज़्यादा उम्र की निशानी मानी जाती थी, लेकिन आज इस भागदौड़ भरी ज़िंदगी में 20 और 25 साल के जो लोग हैं, युवक हैं, और उनके चेहरे पर भी आजकल झुर्रियाँ देखने को मिलती हैं, जिसकी वजह से चेहरा बहुत ख़राब दिखता है, ज़्यादा उम्र लगती है उससे। इसकी वजह चाहे जो भी हो, जैसे व्यस्त जीवन शैली है, तनाव है, नींद की कमी है और प्रॉपर तरीके से हम खाना पान खान पीन नहीं करते हैं, न्यूट्रिशियस वाले फूड नहीं खाते हैं, ज़्यादातर जंक फूड का इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारे कारण हैं इसके। ठीक है दोस्तों, यूँ तो प्रोडक्ट मार्केट में काफ़ी उपलब्ध हैं झुर्रियों को मिटाने के लिए, लेकिन उसमें केमिकल्स हैं और महंगे भी प्रोडक्ट हैं, इसलिए हम लाए हैं आपके लिए एक प्राकृतिक नुस्खा। इसके लिए प्राकृतिक नुस्खे बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हैं, बहुत ज़्यादा असरदार हैं, इसलिए इन्हीं को इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं ये है कैस्टर ऑयल, अरंडी का तेल, और इसी से हम आपके लिए नुस्खा बनाने की विधि, बनाने के लिए तो इसमें वैसे कुछ नहीं है, ये डायरेक्ट इस्तेमाल करना है। इसको लगाने की विधि हम आपको बता देते हैं किस तरह किस तरह से आपको इसे इस्तेमाल करना है। आप थोड़ा सा कटोरी में अरंडी का तेल या कैस्टर ऑयल, दोनों एक ही बात है, इसको लें और एक रुई की सहायता से आप अरंडी के तेल को चेहरे पर, गर्दन पर, हाथों पर, जहाँ भी आपको झुर्रियाँ महसूस होती हैं वहाँ पे इसको लगाएं। ठीक है, रात को सोने से पहले इस प्रक्रिया को रोज दोहराएं। रात को रोज सोने से पहले इसको इस्तेमाल करें और इसे पूरी रात इस तेल को ऐसे ही लगा रहने दें। दोस्तों, इस प्रक्रिया को रात को रोजाना दोहराने से आपके चेहरे की और हाथों की, गर्दन की झुर्रियाँ हंड्रेड परसेंट खत्म हो जाएंगी। अरंडी का तेल त्वचा में इलास्टिन और कोलेजन का उत्पादन बढ़ा देता है, जिसकी वजह से आपके चेहरे की झुर्रियाँ और फाइन लाइंस जो बन जाती हैं चेहरे के ऊपर वो ख़त्म हो जाएंगी।
इसके लगातार इस्तेमाल से आपकी त्वचा बहुत ही खूबसूरत और एकदम टाइट स्किन हो जाएगी, जिसकी वजह से चेहरे के ऊपर, हाथों के ऊपर या गर्दन के ऊपर झुर्रियाँ दिखाई नहीं देंगी। दोस्तों, एक बहुत अच्छा उपाय है ये, आप इसको ज़रूर करें, इस्तेमाल करें, आपको 100% इसका फ़ायदा मिलेगा, रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारा यह नुस्खा, हमारी ये वीडियो यदि आपको पसंद आई हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। Till then, bye bye and take care.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.